पाँच रुपए में फैटी लिवर का इलाज, सौ परसेंट गारंटीड इलाज, फैटी लिवर के लिए घरेलू नुस्खों से बनी एक रामबाण दवा। अगर आप भी कुछ इस तरह की वीडियोस देख चुके हैं तो अपने बुद्धि और विवेक का इस्तेमाल करिए और समझिए कि फैटी लिवर का इलाज एक ऑर्गेनाइज तरीके से करना होता है, क्योंकि ये एक साइलेंट किलर साबित हो सकता है, जिससे आप अपने पेशेंट को एक हैवी रिस्क में डाल सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर चक्षु, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आप जानते हैं, मैं हेल्थ एजुकेशन वीडियोस बनाता हूं। आज आपसे मैं बात करने वाला हूं फैटी लिवर की एक ऑर्गेनाइज्ड डाइट, परहेज और ट्रीटमेंट के बारे में, जिससे अगर पॉसिबल हो सके तो हम अपने फैटी लिवर को रिवर्स कर सकें। तो जब हम लोग फैटी लिवर के ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे तो सबसे पहले ज़रूरी है समझना कि भाई पेशेंट की डायग्नोसिस क्या है, यानी फैटी लिवर है तो कौन से टाइप का फैटी लिवर है, उसके लिए ज़रूरी है इन्वेस्टिगेशंस कौन कौन सी हमें करानी चाहिए, और फिर पेशेंट की प्रोग्नोसिस क्या है, यानी पेशेंट कहाँ स्टैंड कर रहा है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में मैं डिटेल में वीडियो बना चुका हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आई बटन पर भी है, आप एक बार अगर चाहें तो उसे रेफर कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे ट्रीटमेंट के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले ज़रूरी है कि फैटी लिवर के ट्रीटमेंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फैटी लिवर का मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट में आती है डाइट, यानी क्या चीज़ें हमें खानी चाहिए, साथ में परहेज़, हमें क्या क्या करना चाहिए, और फिर ट्रीटमेंट। तो सबसे पहले हम बात करेंगे परहेज़ के बारे में। अब देखिए, लिवर, फैटी लिवर जो है एक मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है जिसमें फैट का मेटाबॉलिज्म पुअर हो जाता है। तो इसलिए ज़रूरी है हमें समझना कि जो कैलोरीज इन है और कैलोरीज आउट है, हमें उसे मेंटेन करना है, यानी हम जितना खा रहे हैं अगर उनसे पचाएंगे नहीं तो फिर हमें मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो सकता है। तो अब ऐसे में कैलोरीज आउट करने के लिए ज़रूरी हैं एक्सरसाइजेस। तो जो हम डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं पेशेंट को फैटी लिवर के लिए वो है वॉक। भाई अगर आप रेगुलरली वॉक करते हैं तो इससे आपका मेटाबॉलिज्म इंप्रूव होता है, प्रॉपर डाइजेशन शुरू हो जाता है और चीज़ें काफ़ी हद तक मैनेज रहती हैं। साथ में ओबेसिटी पे भी बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो अब कितनी वॉक करनी चाहिए, हमारे रिकमेंडेशन के हिसाब से आपको लगभग 90 स्टेप्स पर डे पर किलोग्राम ऑफ बॉडी के वेट के हिसाब से चलना चाहिए। यानी अगर आपका वजन लगभग 80 केजीज के आसपास है तो आपको लगभग 7200 स्टेप्स पर डे चलना ज़रूरी है, हम रिकमेंड करते हैं, जिससे कि आप अपनी ओबेसिटी को मैनेज कर सकें और आपके शरीर में मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स ना रहें। अब इसके बाद ज़रूरी हो जाता है समझना हाई इंटेंसिटी कार्डियो। तो देखिए, हाई इंटेंसिटी कार्डियो दो तरह से होता है, या तो आप किसी स्पोर्ट एक्टिविटीज़ में पार्ट लीजिए या फिर आप कुछ एक्सरसाइजेस करिए जो वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आप समझ लें कि अगर आप डायबिटिक हैं, आपको हार्ट की कोई परेशानी है, आपको आप हाइपरटेंसिव हैं, तो ऐसे केसेस में हाई इंटेंसिटी कार्डियो आप करेंगे केवल 10 मिनट के लिए, और अदरवाइज अगर आपको कोई तकलीफें नहीं हैं तो आप इसे लगभग 30 मिनट्स तक ज़रूर कीजिए। तो अब अगर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ आप प्रेफर करते हैं तो मैं कहूँगा कि आप इसमें वॉलीबॉल खेल सकते हैं, सॉकर खेल सकते हैं, क्रिकेट खेल सकते हैं, आप स्विमिंग कर सकते हैं। और अगर हाई इंटेंसिटी कार्डियो किसी और एक्सरसाइज करनी है तो आप यूट्यूब पर रेफरेंस ले लीजिए और उन एक्सरसाइजेस को लगभग अपने हिसाब से रिस्क फैक्टर है तो 10 मिनट, नहीं है तो आधा घंटा तक करिए। अब सेकंड आ जाता है Oil. देखिए, जब हमें फैटी लिवर है, मतलब हमारा फैट मेटाबॉलिज्म पुअर है, तो हमें Oil के ऊपर तो कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पे ज़रूरत हो जाती है समझने की कि Oil कौन सा लेना चाहिए। देखिए, Oil आप ले सकते हैं, जो नॉर्मली हम लोग डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं वो है मस्टर्ड Oil इंडियन कंडीशंस में, और वो भी कौन सा वाला, बॉटल्ड बिल्कुल नहीं, क्योंकि बॉटल्ड मस्टर्ड Oil के अंदर पाइन Oil की एडल्ट्रेशन होती है and pine oil is carcinogenic. तो आप कौन सा ले सकते हैं, आप कैनोला Oil ले सकते हैं, थोड़ा सा एक उसकी Quantity कम रहेगी। अगर आप प्रेफर करते हैं तो आप ऑलिव Oil ले सकते हैं, वर्जिन नॉन वर्जिन। आप Coconut Oil भी ले सकते हैं, वर्जिन नॉन वर्जिन। अगर आप घी प्रेफर करते हैं तो आप लगभग उसकी Quantity भी कम रहती है, लेकिन आप कोशिश करिए उसे ऊपर से डाल के लें, दाल में ले लीजिए, आप सब्जी में ले सकते हैं, उसमें कोई भी चीज़ फ्राई मत करिए तो आपके लिए ज़्यादा हेल्दी रहेगा। अब कितना ले सकते हैं, देखिए अगर आपको फैटी लिवर है grade one grade two simple fatty liver, तो उनके लिए ज़रूरत है समझने की लगभग two to three tablespoon per day के हिसाब से आप ले सकते हैं, अगर आप उतनी एक्सरसाइज कर रहे हैं तो। अगर आप नहीं कर रहे हैं तो इसे हाफ कर दीजिए। इसके बाद अगर आप नैश में हैं या नॉन अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस और अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस या अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज, तो ऐसे कंडीशंस के लिए Oil की रिकमेंडेशन होती है वन एंड हाफ टेबल स्पून से लेकर टू टेबल स्पून, इससे ज़्यादा नहीं, वो भी अगर आप उतनी एक्सरसाइज करते हैं तो। तो देखिए, मिल्क अगर आप लेते हैं फैटी मिल्क तो सबसे पहले मैं कहूँगा उसे मत लीजिए, उसकी जगह स्किम्ड मिल्क लीजिए। और अगर आप उसके अलावा आप मिल्क प्रोडक्ट्स पर अगर ज़्यादा फेवर करते हैं तो मैं कहूँगा कि आप पनीर को कट डाउन कर दीजिए, पनीर मत लीजिए, चीज़ मत लीजिए, मायोनीज मत लीजिए। आप बटर मिल्क ले सकते हैं, मट्ठा ले सकते हैं, छाछ ले सकते हैं, आप दही को लस्सी बनाकर भी ले सकते हैं। तो मतलब आप कोशिश करें जो दही के ऊपर है उस पर ज़्यादा फोकस करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब इसके बाद बात आती है वाटर की। देखिए, Hydration बहुत ज़रूरी है किसी भी मेटाबॉलिक डिसऑर्डर को ठीक करने के लिए, रिवर्स करने के लिए। तो कितना Hydration लेना चाहिए? पर किलोग्राम बॉडी वेट के हिसाब से पर डे 45 ml आपकी रिक्वायरमेंट है। तो आप कितना लेंगे भाई, जितना भी आपका वजन है उसको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए 45 से, तो जितना अमाउंट आता है उतना एम एल ऑफ वाटर आपके लिए ज़रूरी है पर डे लेना। अब मैं पेशेंट्स को रिकमेंड करता हूं कि आप Coconut Water ज़रूर लीजिए अगर अवेलेबल है तो। तो अगर आपको सिंपल फैटी लिवर है तो लगभग 600 ml of coconut water आप एवरी ऑल्टरनेट डे प्रेफर कीजिए, जिससे आपकी बॉडी में एम्प्टी कैलोरीज की वजह से परेशानी ना हो। और अगर आपको अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस है या नैश है तो ऐसे कंडीशंस के लिए 600 ml per day coconut water ज़रूर लीजिए अगर अवेलेबल है तो। अब इसके बाद जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है वो है कैलोरीज इन।
और ये सबसे बड़ा पार्ट है कि हमें क्या खाना चाहिए और कितना खाना चाहिए। सबसे पहले तो समझ लीजिए कितना खाना चाहिए। अगर आप सिंपल फैटी लिवर के पेशेंट हैं तो आपके लिए रिकमेंडेशन है लगभग 1900 कैलोरीज से लेके 2200 कैलोरीज तक आप ले सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। और अगर आपको अल्कोहलिक स्टीटोहेपेटाइटिस है या फिर आप नैश के पेशेंट हैं तो ऐसी कंडीशन में ज़रूरी है समझना कि 1600 कैलोरीज से लेकर 1900 कैलोरीज तक ही आप ले सकते हैं, उससे ज़्यादा आप नहीं ले सकते। अब इसके बाद हम बात करेंगे किस टाइप की कैलोरी हमें लेनी चाहिए। तो देखिए कैलोरीज को हम लोग डॉक्टर्स डिवाइड करते हैं बेसिकली तीन कैटेगरीज में। Number one is green calories, number two is yellow calories and number three is red calories. तो देखिए ग्रीन कैलोरीज कौन सी होती हैं? ग्रीन कैलोरीज होती हैं हमारे फ्रूट्स, सैलेड्स और वेजिटेबल्स जो ग्रीन लीफी होती हैं, ओवर कुक्ड होती हैं। अब कितना लेना चाहिए और कौन सी लेनी चाहिए? ग्रीन कैलोरीज में आप इंक्लूड कर सकते हैं सभी तरह के सीजनल फ्रूट्स जो मार्केट में अवेलेबल हैं। नॉन सीजनल फ्रूट्स या कैंड फ्रूट्स या इंपोर्टेड फ्रूट्स मत लीजिए। आप अगर पूछते हैं कि मैं अगर आम ज़्यादा खा लूँगा तो उससे मेरी ब्लड शुगर बढ़ जाएगी, तो देखिए समझिए वो फ्रक्टोज है, अगर आप एक्सरसाइज करेंगे तो वो इजीली डाइजेस्ट हो जाएगी, ब्लड शुगर को नहीं बढ़ाएगी। तो इस तरह के मिथ्स अपने दिमाग में मत रखिए। आप किसी भी तरह का फ्रूट खा सकते हैं, सारे फ्रूट्स के अंदर विटामिन्स होते हैं, सब ज़रूरी होते हैं। तो एक पर्टिकुलर फ्रूट के ऊपर फोकस मत करिए, जो भी फ्रूट अवेलेबल हो सब तरह के खाइए। कोशिश करें पांच अलग अलग तरह के फल ले लें तो उन्हें ज़रूर प्रेफर करें। अब बात करते हैं सैलेड्स की। देखिए अक्सर लोग मुझसे पूछते हैं सर प्याज हम बहुत खाते हैं क्योंकि वो तो सैलेड होता है। देखिए प्याज सैलेड में नहीं आता है, सैलेड के अंदर आता है फाइब्रस चीज़ें, जैसे कि आप गाजर की बात कर सकते हैं, मूली की कर सकते हैं, खीरे की बात कर सकते हैं, टमाटर कर सकते हैं, ककड़ी ले सकते हैं, आप जो है जो टर्निप होता है आप उसे भी ले सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें आप ले सकते हैं। कुछ लोग ब्रोकली भी प्रेफर करते हैं एज सैलेड, कुछ लोग रॉ पनीर प्रेफर करते हैं। देखिए पनीर तो मैं पहले ही बता चुका हूँ नहीं लेना है, तो आप बाकी चीज़ें आप सैलेड में इंक्लूड कर सकते हैं। अब वेजिटेबल्स देखिए ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो भी मार्केट में मौजूद हो, किसी भी तरह का साग मौजूद हो, चाहे पालक का साग हो, मेथी का साग हो, चौलाई का साग हो, आप सारे तरह के साग खा सकते हैं। किसी भी तरह की फली बीन्स आप ले सकते हैं, चाहे ग्वार की फली हो, भट की फली हो, नॉर्मल फली हो, आप ले सकते हैं। सब्जी के संग आपके लिए कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। स्पेशली अपने आप को लौकी तोरी पर फोकस मत करिए, आप जो सब्जी खाना चाहते हैं खा सकते हैं, थोड़ा सा उसे ओवर कुक्ड रखिए और कोशिश करें कि आप लोहे की कढ़ाई प्रेफर करें या स्टील के बर्तनों में बनाएं, उसे नॉन स्टिक के ऊपर या एल्यूमिनियम में बिल्कुल मत बनाएं, तो ज़्यादा हेल्दी रहता है। तो ये बात हो गई ग्रीन कैलोरीज की। अब हम बात करेंगे येलो कैलोरीज। तो येलो कैलोरीज कौन सी होती हैं? सबसे पहले आता है हमारा वीट। अक्सर हम इंडियंस हैं तो भाई वीट तो हम खाएंगे ही। कौन सा आटा खाना चाहिए? आटा अगर आप प्रेफर करते हैं तो चोकर युक्त या मोटा आटा लीजिए या फिर मल्टीग्रेन आटे को प्रेफर कीजिए। इसके बाद राइस की बात करें तो राइस आप कोई सा भी खा सकते हैं, केवल माड़ निकला हुआ राइस उस पर फोकस करिए। अब प्रोटीन्स दालों के लिए आप कोई भी दाल ले सकते हैं। अगर आपको गैस्ट्राइटिस का इशू नहीं है, आपको तकलीफें नहीं होती हैं तो आप कोई भी दाल खा सकते हैं। यदि है तो आप अरहर की दाल, उड़द की दाल और मसूर की दाल कुछ कम लीजिए, बाकी आप सब तरह की दालें ले सकते हैं।
इसके बाद अब हम बात कर लेते हैं आपके रेड कैलोरीज। तो रेड कैलोरीज हो गई हमारे फ्राइड फूड या फिर नॉन वेजिटेरियन फूड। तो देखिए नॉन वेजिटेरियन फूड आप येलो और रेड दोनों में इंक्लूड कर सकते हैं। अगर आप नॉन वेज प्रेफर करते हैं एज रोस्टेड या बॉइल्ड तो वो आएगा येलो कैलोरीज में। अगर आप फ्राइड इंक्लूड करते हैं तो वो आ जाएगा रेड कैलोरीज में। तो देखिए सबसे पहले तो अगर आप नैश के पेशेंट हैं और अगर आप अल्कोहलिक लिवर डिजीज़ के पेशेंट हैं या एफ या एस ए एस एच के पेशेंट हैं तो आप नॉनवेज बिल्कुल मत लीजिए, उसे कट डाउन कर दीजिए। पर अगर आपको सिंपल फैटी लिवर है तो आप कोशिश करें कि आप प्रेफर करें कि आप रोस्टेड और बॉइल्ड नॉनवेज ही खाएं, वो भी कम क्वांटिटी में खाएं, बहुत ज़्यादा नहीं। अगर आप एग प्रेफर करते हैं तो बॉइल्ड एग सभी तरह के फैटी लिवर के पेशेंट्स ले सकते हैं। उसमें कोशिश करिए एग वाइट ज़्यादा लीजिए, येलो पोर्शन कम लीजिए। अगर आप ऑमलेट प्रेफर करते हैं तो आप कोशिश करें फ्लफी ऑमलेट खाएं, बहुत ही कम तेल के साथ, आप उसे नॉन स्टिक पर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। अब अगर केवल रेड में बात करेंगे रेड कैलोरीज की, तो देखिए रेड कैलोरीज में आप फ्राइड फूड की बात करते हैं, उसमें फ्राइड फूड आता है, फास्ट फूड आता है, जंक फूड आता है, पूड़ी पराठे आते हैं, हर तरह की चीज़ें जो फ्राई होती हैं सब कुछ रेड कैलोरीज में आता है। अब कितना लेना चाहिए? देखिए रेड कैलोरीज अगर आप सोचते हैं कि हम कितनी लेनी चाहिए तो इस बारे में मैं थोड़ी देर बाद बात करूंगा, पर बात यह है कि रेड कैलोरीज को मिनिमाइज करके ही रखना ज़रूरी है पेशेंट के लिए, ताकि आपका फैटी लिवर के जो फैट के मेटाबॉलिज्म की वजह से तकलीफ हुई है वो आपको ना हो। अब कितनी कितनी कैलोरीज लेनी चाहिए सबकी परसेंटेज मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको सिंपल फैटी लिवर है ग्रेड वन ग्रेड टू, तो समझ लीजिए कि आपको ग्रीन कैलोरीज चाहिए लगभग फिफ्टी परसेंट, येलो कैलोरीज चाहिए थर्टी परसेंट और ट्वेंटी परसेंट आपको चाहिए रेड कैलोरीज। पर अगर आपको नैश हो गया या आप अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज के पेशेंट हैं तो ऐसे में आपको ज़रूरत है seventy percent of green calories, twenty percent of yellow calories and ten percent of red calories. तो देखिए कुछ ना कुछ तो आपको लेना ही पड़ेगा रेड कैलोरीज, क्योंकि वो आपके बॉडी के लिए ज़रूरी हो जाता है, पर उसे मिनिमाइज करके रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह मैंने आपको बता दिया परहेज़ के बारे में और डाइट के बारे में कि ये सारी चीज़ें आपको इंक्लूड करनी चाहिए। अब इसके बाद जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाती है that is sleep, कि आपको नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कितने घंटे की नींद चाहिए? अगर आपको फैटी लिवर की परेशानी है, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स हैं, तो उसमें लगभग मान के चले कि छः से आठ घंटे की डीप स्लीप ज़रूरी है। अगर आपको इंसोम्निया की परेशानी है, स्लीपलेसनेस की दिक्कत है, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, उसके कारण पता करिए, उसका ट्रीटमेंट करिए, क्योंकि अगर आप नींद नहीं लेंगे तो आप अपने बॉडी को वैसे भी स्ट्रेस सिचुएशन में डाल रहे हैं और कॉर्टिसोल एलिवेट अगर होने लग जाएगा तो आपका फैटी लिवर फिर वो बाद में एक सीरियस परेशानी में कन्वर्ट हो जाएगी, आपको तकलीफें हो सकती हैं। तो इस तरह आप अपने फैटी लिवर के ऊपर फोकस कर सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं फैटी लिवर को रिवर्स करने की, तो देखिए जितनी बातें मैंने बताई हैं, अगर आप थोड़ा सा उसको लगभग तीन महीने तक कंटिन्यू करते हैं, चैनलाइज तरह से करते हैं, ऑर्गेनाइज तरह से करते हैं, तो आप सिंपल फैटी लिवर को ग्रेड वन ग्रेड टू को आसानी से रिवर्स कर सकते हैं। यानी ग्रेड टू ग्रेड वन में आ सकता है, ग्रेड वन नॉर्मल भी हो सकता है, पर आपको रेगुलर ज़रूरत है कम से कम तीन महीने तक इस पर फोकस करने की। अब इसके साथ में रिस्क फैक्टर्स भी देखने होते हैं, तो अपने डॉक्टर्स के संग में बात कीजिए, इन सारी बातों को उनके साथ शेयर कीजिए ताकि आप और बेटर ओपिनियन ले पाएँ। और अगर आप नैश के पेशेंट हैं या आप अल्कोहलिक फैटी लिवर डिजीज़ के पेशेंट हैं तो देखिए वहाँ पे रिवर्सल थोड़ा सा मुश्किल होता है, पर इनिशियल स्टेजेस में पेशेंट काफ़ी हद तक उसे रिकवर कर सकता है। तो चलिए अब बात कर लेते हैं ट्रीटमेंट की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा वो होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि अक्सर मैं अपने पेशेंट्स को देता हूं और रिजल्ट्स मिलते हैं, बशर्ते पेशेंट के सिम्टम्स उन मेडिसिन से मैच करें। तो ऐसे कंडीशन में आपको ये समझना पड़ेगा कि कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर जब आपका फैटी लिवर का ट्रीटमेंट करता है तो दो तरह से होता है। एक तो हम देते हैं Liver tonic, जिसमें एक प्रॉपर मदर टिंचर्स का कॉम्बिनेशन होता है, जिससे हम लिवर फंक्शंस को थोड़ा सा अच्छे से मैनेज करते हैं, और साथ में होती है एक पर्सनलाइज्ड मेडिसिन जो कि ओवरऑल पेशेंट के फंक्शंस को इंप्रूव करती है, उसके मेटाबॉलिज्म को इंप्रूव करती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Liver tonic की। तो देखिए पांच दवाइयाँ ऐसी हैं जो Liver tonic के अंदर होनी चाहिए जिससे कि आपके लिवर के फंक्शंस को हम इंप्रूव कर सकें। अब ये सिर्फ फैटी लिवर में ही काम नहीं करती हैं, लिवर के हर तरह की परेशानी में काम करती हैं जिसमें उसके लिवर फंक्शंस हल्के से डिस्टॉर्टेड रहते हैं। तो कौन सी दवाइयां हैं? Number one is Carduus, number two is Chelidonium, number three is Chionanthus, number four Hydrastis and number five is Berberis vulgaris. तो ये पांचों दवाइयां अगर आप कॉम्बिनेशन में लेते हैं तो ये बहुत अच्छे Liver tonic की तरह काम करती हैं। कैसे बनाना है उसका मैं डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख लीजिएगा। अगर आप नहीं बनाना चाहते तो मार्केट में बहुत सारे सिरप्स अवेलेबल हैं, आप देख लीजिए। अगर ये पांचों दवाइयाँ उन सिरप्स में अवेलेबल हैं तो आप उसे भी ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे पर्सनलाइज्ड होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि पेशेंट्स को लेनी चाहिए। देखिए अब मैं पहले भी बता चुका हूँ, फैटी लिवर एसिम्टोमेटिक रहता है और सिम्टम्स इसके पेशेंट टू पेशेंट वेरी करते हैं। तो जो दवाइयाँ मैं आपको बताने वाला हूँ वो मैं अक्सर यूज़ करता हूँ क्योंकि उनके साथ पेशेंट के सिम्टम्स मैच करते हैं। तो कौन सी दवाइयाँ हैं? सिंपल फैटी लिवर में ग्रेड वन ग्रेड टू हो तो अक्सर मैं प्रेस्क्राइब करता हूँ एसिड पिक्रिक और साथ में वेनेडियम। तो ये दो दवाइयाँ अक्सर मैं प्रेस्क्राइब करता हूँ। इसके बाद अगर आपको alcoholic fatty liver है तो अक्सर मेरे को आप देखेंगे प्रेस्क्राइब करते हुए मेडोराइनम एंड नक्स वोमिका। अब इनकी डोसेज, इनकी पोटेंसी डिपेंड करती है from patient to patient and from symptoms to symptom. पर अगर सिम्टम्स मैच करते हैं तो ये चारों दवाइयाँ सिंपल फैटी लिवर और alcoholic fatty liver के केस में दोनों दवाइयाँ अच्छे से काम करती हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट्स देती हैं। अब हम बात करेंगे नैश की। देखिए नैश एक ऐसी कंडीशन है जिसमें लिवर की प्रोग्नोसिस पुअर होती जाती है, यानी पहले हो रही होगी फाइब्रोसिस, फिर होगी स्कैरिंग, फिर होगा cirrhosis, then then liver cancer. तो इस तरह से चीज़ें प्रोग्नोसिस उसकी पुअर होती जाती है। तो ऐसे में कौन सी दवाइयाँ जो बेस्ट पॉसिबल काम करती हैं वो आपको बता देता हूँ।
देखिए, calcarea fluor and natrum sulph, ये दो ऐसी दवाइयां हैं जो इस पुअर प्रोग्नोसिस में काफ़ी हद तक पेशेंट्स की हेल्प करती हैं और हम इस प्रोग्नोसिस को कुछ हद तक मेंटेन करके रख पाते हैं, मैनेज कर पाते हैं। इसके अलावा कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो हमें सिम्टम टू सिम्टम्स पेशेंट के लिए देनी पड़ती है। फॉर एग्जांपल, किसी पेशेंट को अगर गैस्ट्राइटिस बहुत ज़्यादा हो रही है, किसी को फ्लैटुलेंस बहुत ज़्यादा हो रही है, किसी का पेट बहुत ज़्यादा फूल जा रहा है, किसी को ऑयल बिल्कुल सूट नहीं करता, तो ऐसे में हमको कार्बोवेज, चाइना, पल्सेटिला, एसाफोइटिडा, इस तरह की दवाइयाँ भी हमें देनी होती हैं। कुछ कंडीशंस के अंदर जब पेशेंट की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब होने लग जाती है, पेशेंट सिरोसिस में जाने लग जाता है, तो वहाँ पे इमरजेंसी मेडिकेशन में हमें किसी गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट को दिखाना पड़ता है, जिससे कि हम प्रॉपरली प्रोग्नोसिस देख देख पाएँ पेशेंट की और वो लोग उस पेशेंट की कंडीशन को मैनेज कर पाएँ। तो देखिए, ये सारे तरीके अपनाने होते हैं सिर्फ एक फैटी लिवर के लिए। तो अगर आप भी बहकावे में आ चुके हैं, पाँच रुपये वाली दवा, सौ परसेंट गारंटीड दवा, घरेलू नुस्खे, तो समझिए सिंपल फैटी लिवर अगर ग्रेड वन ग्रेड टू है तो कोशिश करिए उसे रिवर्स करने की। अगर आप नैश में चले गए हैं या आपको alcoholic fatty liver डिजीज़ है तो प्लीज़ अपना ध्यान रखिए, सारे मैनेजमेंट को प्लीज़ फॉलो करिए, साथ में दवाइयों के ऊपर फोकस करिए, किसी नियर बाय होम्योपैथिक होम्योपैथिक डॉक्टर के साथ संपर्क में आइए, प्रॉपर केस टेकिंग कराइए ताकि आप अपनी प्रोग्नोसिस को पुअर होने से बचा सकें। तो मैं आशा करता हूं इस वीडियो में मैंने आपको बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां दी हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ उसे जनहित में शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मैं इसी तरह आगे और भी वीडियोस बनाता रहूं। तो मेरी तरफ से नमस्कार, thank you.